सतना शिरी वाहे गुरू साहिब जीओ परम सन्मानियो गुरूरू गुरू खाल्चा सा संगजी वाहे गुरू जी का खाल्चा वाहे गुरू जी की फते प्रभ पावे मानुख गत पावे प्रभ पावे तां पाथर त्रावे प्रभुनु पावे तां मनुख नाम जबके मुक्ती पौन्दा है जे प्रभुनु ना पावे तां मुक्ती नहीं प्राप्थुंदी प्रभुनु पाजावे तां पत्रानु वी तार दन्दा है एक सेट सहारन पर विच रह के शाहुकार दा कम करदा हुंदा सी उस दे दो लड़के सन समय अनुसार उसने दोहाँ दे व्या करदते एक दिन अपने उमर पोक के उस शाहुकार दी इस्त्री पर लोग नू चली गई उस दा गम उसनों खा गया अते उंजवी समय अनुसार बिर्द हो गया जे में साहब शीर गुर्णानक देवजी दा पुर्मान है सत्तर का मतहीन असिहां का विवार न पावै नवे का सेह जासनी मूल न जाना आप बल मंजे पर प्यार हिंदा ते बल गम सुटदा हिंदा नूहा देखके बहुत नफरत कर दिया सन क्योंकि शूम बड़ा सी किसनों खान पीन वास्ते माया नहीं सी देंदा इस करके नूहा ने अपने पतियानों केहा तुसी अपने पितानों हर्दवार ले जाओ ओथे जाके दान पुन अते गंगा इशनान करेगा कुझ सत्संगत करेगा जिस करके इस दी उमर सफल हो जाएगी दोहा लड़कें ने पतानों हर्दवार जान वास्ते केहा पर ओव ना मन्या फिर रिष्टेदारनों सदके ओना पसो भी कहाया के आप जीदा पिछला समा है तुसी सारे संकल्प छड़के हर्दवार जाके सत्संग ते इशनान वगेरा करो तो अड़े पुतर लाए खान ये वारो वारी तो अड़े कोल रह के सेवा करनगे पर ओ ना मन्या गुसे वेचा के केंदा है अजे ता जीओदा हाँ तुसी मेननों हुने ही कारवेचो कड़न लगे हो मैं गंगा पर बिलकुल नहीं जावाँगा गंगा दा पाणी ठंडा ते भाई हंदा है इसलेही ना मैं गंगा जल पिवांगा ना ही इशनान करांगा ओथसे सादू ते ब्रामन ठाग हंदे हन ओथा मैंनों ठाग के खा जाणगे इस करके मैं ओना दा दर्शन भी नहीं करना जोंदा कोई दिन बाद वो अपने स्वास पूरे करके मर गया उस दे मर जानते सारे रिष्टेदार इकठे हो गए सारा नल सला करके एह राय पास किती के पिता जी दा संसकार गंगा पर ही करिये अतिस्तारी दा पंडारा वगेरा भी ओथे ही करांगे इस तरह दा विचार करके बड़ी सोनी पाल की सजाके उस विच पिता दी दे रखके हर दवार वाल चल पए रस्ते विच रात पैगई एक तरमशाला सी सारे उत्थे ही रह पए गर्मी दा मौसम होन करके पाल की अंदर रख दती बाकी दे सारे रिष्टदार बार लमे पैगए ते आपस विच गल्ला करन लग पए के पिता जी नू गंगा दे रैंड लई बहुत कहा सी पर ओ नामन ने गंगा मया नू गाडियां दे सी होनता उस दिया हडियां गंगा मया विच परवा करा वांगे जिस करके इस दी मुक्ती हो जाएगी इस तरह केंदे केंदे ओ सारे सौंग गए अंदर एक कोड़ी रिंदा सी ओ सब गल्ला सुनदा रहा ते अपने माने विच विचार रहा एथे दा मेनो कोई पुश्दा ही नहीं हर्दवार बड़े दानियों दे हन जो दान पुण करके चले जान दे हन ओ थे मेरा निर्बा चंगा होवेगा इसलई जे मैं हर्दवार चला जावां ताही मेरे लिए चंगा होवेगा एगल विचार के मुर्दे नो अपने आसनते रख देता ते आम मुर्दा बढ़के उस पाल की विच सोंगया सवेर होन नाड सारे लोक उठके उस पाल की नो चुकके हर्दवार वाल तो रपए जिस विले हर्दवार पहुँच गए ब्रामन सादू कठे करके पितादा संसकार कर नमास थे पाल की खोलन लगे उस विले कोडी ने आंग हिलाई देख के सब हैरान हो गए के मुर्दा जंदा हो गया है जद कपड़े लाके विख्या ताँ पाल की विचों कोडी निकलया देख के सारे डर गए के एकोडी कितों आ गया है जा दोस्तों पुछया ताँ उसने सारा हाल सुनाया के तो अड़ा पिता उत्थे ही है रात नो जिस तरम शाला विच तुसी ठहरे सी मैं उत्थे पुखारेंदा साँ इस करके मैं पाल की विच लेट के एथे पहुंच गया हाँ एथे मांग के राज के खावांगा उस दियां गल्ना सुनके आपस विच कैन लगे साड़ा पिता जियोंदियां गंगा ते नहीं आया पर मर के भी नहीं ओदा प्या बाकी दे आदमी उत्थे रहे एक उस दा लड़का ते एक होर दो में मिलके उसनों लेण आए आके विख्या के मुर्दा उत्थे ही प्या है ओ उस मुर्दे नू करदी कोडी नाल बन के उपर दो में अस्वार होके चल पए मुर्दे दे होन करके कोडी ऐसी डरी जो हटके फिर सहार्न पुर ही वापस आगई लोग वेक के हसन लग पए ते पुछदे हन एक ही होया इस नूता पाल की वेच लटा के हरदवार लेगे सन एथे कोडी ते वापस के में आ गया उना ने सारा हल सुनाया फिर सार्या ने कहा जेडे हरदवार संबंदी बैठे हन उना सारा नो बला के इस दा संसकार इते ही कर दो सारा नो बला के उस दा संसकार सहारन पुर ही किता गया चोथे दिन उस दिया हड़ियां चुणके अपने प्रोहित नो बला के कहा प्रोहित जी तुसी आप जाके इस दिया हड़ियां गंगा परवा काराव सबने आपो अपनी मर्जी नाड प्रोहत नो किसे ने दो रपी ए किसे ने पांज रपी ए किसे ने सातर रपी ए किसे ने दस रपी ए देते इस तरह सो रपी या इकठा हो गया जिस विले प्रोफित हडियां लेके शैर तो बार आया ता माने विच ख्याल आया जे कर एहे रुपिया मैं नाड जावागा ता रा विच कोई डाकू लोट लवेगा इसलिए इसनू कार रखावा ता चंगा है एह सोच के बार जंगल विच एक ब्रेचती टानी नाड ओ हडियां वड़ी गुथली बनके आप आ गया पिछों एक पंगी लकणियां लेनवासते ओसे जंगल विच आ गया अते ओसे ब्रेचते चड़ गया गुथली देखके उसनू पलेखा पया गया के शायद इस विच तन है ओ गुथली लाके हेठा उतर आया दूर जाके गुथली खोलके टेरी कीती हडियां ता एदर उदर सोड़ देतीयां उस विचों पैसे रपएए सोना ते बिबान दे कड़न वाला कपड़ा आद ये सब चीज़ां लेके अपने कार चला गया पिछों प्रोहता के वेखदा है ता गुथी कोई ना मिली बड़ी तलाश कीती पर कोई पता ना लगा फिर हर्दवार जाके उथा चूठियां चिठियां लखवा के उना दे कारा के देदतियां ते केहा तो अड़े पिता दे फुल गंगा विच परवा काराया है इन्ने नाल ही उना दी तसलिह हो गई के सड़े पिता दियां हडियां गंगा विच पौँच गईया है पालकी दे आसे पासे जो पालकी नो टकन वाला खीन खाब दा कपड़ा गुती विचो पंगी नो मिला सी छे महिन तो बाद उस दी कुर्ती सवा के उसने अपने गड़ पा लई ते सेठ दे कर सफाई करन लई आ गया सफाई कार ही रहा सी ता सेड़ दी नो ने उस कपड़े नू पशान लिया ते अपने पती नू आ के आख्या उसने उसे वेले पंगी नू ताड के पुछया ता पंगी ने सच-सच कैद था के मैं जंगल विच लकड़ा लेन गया सी ओ थे ब्रेचनाड एक गुथी टंगी होई सी उसनो ला के फोले आ हड़िया ता खलार दतिया विच रुपईये पैसे सोना वगएरा कड़ के मैं वर्त लेया ते उस कपड़े दी कुड़ती बना के पा लेगी है पुत्रा ने ब्रादरी विच्चों मुखी आदमी पेज के उस प्रोहित नो बला के पुछया जो तू चिठी हर दवारों लिखा के लेन दी सी ए सची है या चुठी साच दस नहीं ता तेनू प्रोहित पुणे तों हटा जता जावेगा एगल सुनके प्रोहित डर गया ते एक जुगती दी गल कही के तो अड़ा पयो जियोद्या सारी उमर गंगा ते नहीं गया मर जान ते भी तुसी सारे पाल की विच बठा के ले गये फिर भी ओना गया रा विच ही रह गया पला मेरे नाड के मैं जा सकदा सी एगल सुनके सबना ने विचारया ओ हरी तो बेमुक्सी हरी नू पाया नहीं इस करके इस दी मुक्ती नहीं होई प्रभ पावे मानुख गत पावे प्रभ पावे ता पाथर त्रावे प्रभ पावे ता ही मनुख नाम जब के मुक्ती पोंदा है प्रभ पावे ता मुक्ती नहीं प्राप थुन्दी प्रभ पाजावे ता पथरा नू भी तार दन्दा है होई याँ पुल्ला चुकांदी खेमा बक्षनी जी दासनों आग्या देओ वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फते